सरकार की तरफ से सीधा बयान दिया गया, जो रेगुलेटर हैं कार्यवाही करेंगे, देश की छवि का कंपनी की छवि से कोई मतलब नहीं है। क्या मतलब है, क्या सरकार वाकई दूरी बनाती दिख रही है समूह से?
सरकार के नजरिए से तीन महत्वपूर्ण खबरें आई जिससे आप कुछ चीजें समझ सकते हैं, कुछ संदर्भ ले सकते हैं। पहली खबर ये कि भारत के, जैसे हमने पिछले सप्ताह कहा था कि जिस तरह से संकट अदानी समूह पर दिख रहा है, कर्ज का संकट जितना बड़ा दिख रहा है, स्टॉक मार्केट में साख का संकट जितना दिख रहा है, उसमें स्वाभाविक सी बात है कि नियामकों को आगे आकर खुलकर कुछ कहना पड़ेगा और सरकार को स्पष्ट रूप से अपना नजरिया सामने लाना पड़ेगा। वित्त मंत्री की तरफ से बयान दिया गया कि अडानी समूह बाजार को रेगुलेट करने के लिए के लिए हमारे रेगुलेटर स्टोर्स पर हैं और भारत की साख को पर इस, इसका कोई असर नहीं पड़ा है। यानी सरकार ने एक तरह से रेगुलेटर्स को धीमे से ये कहा कि चीज़ें जो सामने स्पष्ट रूप से, से जांच की के लिए की जानी है, उन पर जांच की जानी चाहिए, सामने लाना चाहिए। तो सरकार ने अडानी समूह के पूरे मामले को डिफेंड नहीं किया। अडानी समूह के भीतर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट का बचाव सरकार की तरफ से नहीं किया गया स्पष्ट रूप से।
नहीं आया।
कम से कम आप बयान के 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 का जो हिस्सा शुक्रवार तक हमारे पास था उस हिसाब से सरकार ने अडानी समूह में क्या चल रहा है इस पर कोई टिप्पणी नहीं की, पर यह भी नहीं कहा कि अडानी समूह में जो है वो सब कुछ पाक साफ या साफ सुथरा है, सुथरा यानी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के तौर पर, और यह कहा कि यह काम नियामकों को देखना है, कंपनियों के भीतर की बात।
पाक साहब बिल्कुल
तो एक तो चीज़ समझना जरूरी है। दूसरे दो और बड़े पर समानांतर घटनाक्रम थे जहां सरकार का सीधा दखल महत्वपूर्ण था। एक खबर आपको शुभम ने बताई कि उत्तर प्रदेश के बिजली कारपोरेशन ने, पावर कारपोरेशन ने उस टेंडर को ही रद्द कर दिया जिसमें अडानी समूह ने स्मार्ट मीटर्स के लिए बोली लगाई थी और, और यह माना गया था, हालांकि इसके खिलाफ उपभोक्ता फोरम शायद अदालत में गई, में उपभोक्ता फोरम में शिकायत भी की गई थी। अडानी की बोली सबसे कम थी, लेकिन इस टेंडर में कई सारे और समस्याएं थी जिससे उसको रद्द कर दिया गया। संकेत या तार जोड़े गए अडानी समूह के साथ ताजे घटनाक्रम के साथ। तीसरा और महत्वपूर्ण वजह थी वो बांग्लादेश के साथ अडानी समूह का बिजली करार है, जिसमें गोड्डा के, झारखंड गोड्डा के एक संयंत्र से अडानी, अडानी समूह के संयंत्र से बांग्लादेश को बिजली दी जानी। अडानी समूह की तरफ से ऐसी स्पष्ट, ऐसे स्पष्टीकरण सामने आए कि इस करार पर को, पर कोई रिव्यू नहीं हो रहा है, इस पीपीए पर कोई दोबारा काम नहीं हो रहा है। बांग्लादेश की सरकार को, को इसकी लागत में, बिजली की लागत में कमी की अपेक्षा है जिस पर बात की जा रही है, क्योंकि जिस जो उस कोयले की का, की लागत ऑस्ट्रेलियन कोयल के आधार पर तय की गई थी उसके आधार पर बांग्लादेश को ये बिजली महंगी पड़ रही है। फिलहाल सरकार ने पिछले हफ्ते ही कह दिया था कि ये कंपनी और अडानी के बीच का लेन देन है, बांग्लादेश और अडानी समूह के बीच का लेन देन है, वो उससे अपने आप को अलग कर रहे हैं।
लेन देन
तो सरकार की दृष्टि से इस पूरे मामले में में एक, एक, एक किस्म की, की दूरी बनाने की कोशिश की गई। हालांकि संसद में इसमें दूसरी तरफ से इसकी जांच की मांग चल रही है। तो ये हुआ सरकार, सरकार का पक्ष, और अब लगता है कि सरकार की तरफ से बड़े बयान अडानी समूह पर नहीं आएंगे, बल्कि नियामकों की तरफ से ये आया, से चीज से चीजें दिखाई देंगी।
आएंगे।
दूसरी तरफ रिजर्व बैंक ने अपनी तरफ से बैंकों से जांच पड़ताल शुरू कर दी है। कुछ और भी चीजें निकल कर आई जिन्हें, जिन्हें हम इस कार्यक्रम में के अगले हिस्से में आपसे के सामने लाएंगे।
बिल्कुल, खबर यह भी थी कि आ, कंपनी का जो मंत्रालय है, कंपनी कार्य मंत्रालय, वो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की जांच कंपनी की कर रहा है।
जांच करें।
सर, बात क्योंकि आपने कर्ज की कही है कि चाहे भारत में हो चाहे विदेश में हो, कर्ज को लेकर बड़ी दिक्कत आएगी।
चलिए नई परियोजनाएं तो एक बार को रोकी जा सकती हैं, लेकिन जो कर्ज चुकाने हैं उनको लेकर कितनी बड़ी समस्या दिख सकती है?
दो, अब यहां से दो महत्वपूर्ण चीजें दिख रही हैं। एक बार शुभम ने आपको अपने खबर की तरफ ले जाते हुए बताई थी कि भारत के बैंकों ने कहा है कि उनका 12,500 करोड़ रुपए के आसपास का जो कर्ज है उसे, जो अभी सैंक्शन कर्ज है उसको इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जा सकती। पहली चीज तो मैं देखें कि शुभम जो करीब एक दशमलव एक आठ एक लाख करोड़ रुपए के जो कर्ज के ऑब्लिगेशन है, जो अडानी के, के नंबर से बैलेंस शीट में देखते हैं, उनमें से जो इमीडिएट रिपेमेंट और ऑब्लिगेशन अगले छः महीने के हैं वो दो चौबीस सौ सड़सठ करोड़ रुपए के जो तत्काल पेमेंट्स अभी अगले महीने में करने।
चौबीस सौ करोड़
और कर्ज के संदर्भ में ध्यान रखना जरूरी है कि कर्ज ही सबसे बड़ा मर्ज है अडानी समूह का, यही सबसे बड़ा मर्ज है जिसके कारण ये समस्या पिछले साल से अलग अलग रिपोर्ट्स में आई थी, फिर उसके बाद कंपनी के वैल्यूएशंस के सवाल आए थे, और आज भी पिछले तीन चार दिन से अगर आप सारी प्रक्रिया देखें तो सारा घटनाक्रम कंपनी के कर्ज की साख, उसके उसके बॉन्ड्स की रेटिंग, उसकी रैंकिंग और कर्ज चुकाने की कोशिशों के आसपास टिका हुआ है। करीब करीब 2024-25 में तीन बड़े बॉन्ड्स कंपनी को जिनकी जिनका भुगतान कराना है वो 15,600 करोड़ रुपए के हैं। इन बॉन्ड्स का भुगतान भी कंपनी को करना है। हमने आपको अपने पिछले अडानी समूह के किसी पर चर्चा के एपिसोड में बताया था कि कंपनी के ज़्यादातर बॉन्ड शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स हैं, दो तीन साल के बॉन्ड्स हैं। इन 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 परिस्थितियों में और तीसरी और महत्वपूर्ण बात यह जो चर्चा अब निकलकर सामने आई और शायद सेबी के आरबीआई के जो का जो घटनाक्रम था उसके आधार पर आरबीआई ने जो घटनाक्रम किया उसके आधार से पता चला है शुभम की बैंकों की तरफ से अभी ये स्पष्ट नहीं किया गया। बैंकों ने ये कहा, भारत के बैंकों ने, कि उनका एक्सपोजर सुरक्षित है, उनके टोटल लोन पोर्टफोलियो में अडानी का एक्सपोजर सीमित है। ये बात सही है क्योंकि बैंकों के पास और भी बहुत सारे सारे लोन हैं, लेकिन ऐसी चर्चा है कि ग्यारह हज़ार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ रुपए के अनसिक्योर्ड लोन भी हैं जो अडानी समूह जो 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 बैंकों से अडानी समूह ने ले रखे हैं या पाइपलाइन में।
जो चिंता के
इन अनसिक्योर्ड लोन्स को लोन लोन को क्या बैंक रिकॉल करना शुरू करेंगे? मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि दुनिया की दो बड़ी एजेंसियां मूडीज और एस एंड पी अडानी समूह के के बॉन्ड्स को लेकर अडानी समूह की साख को लगभग डाउनग्रेड करके या आउटलुक को चेंज कर चुकी, फिच ने बरकरार रखी अडानी समूह की रेटिंग। दूसरी तरफ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बॉन्ड बाजार में अडानी समूह की साख को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं, देनदारी को लेकर। ऐसी स्थिति में जो अनसिक्योर्ड लोन्स हैं उनका क्या होगा, ये आने वाले समय में देखने वाली बात होगी। तो अगर आप करीब से देखें तो ये बड़ा प्रेशर पॉइंट होने होने वाला है अडानी समूह के लिए अनसिक्योर्ड लोन का, कि इसे कैसे मैनेज किया जाएगा, क्या अडानी समूह इसका ये अनसिक्योर्ड लोन वापस कर पाएगा। एक और जो महत्वपूर्ण चीज़ हमें आने वाले समय में दिखाई दिखाई देगी कैपेक्स प्लान प्लान को लेकर या बाकी निवेश को लेकर, कि कितनी ऐसी सरकारी परियोजना परियोजनाएं हैं जिन सरकारी परियोजनाओं में अब सरकार के साथ अडानी समूह आगे बढ़ पाएगा, क्योंकि बहुत सारी आने वाली परियोजनाएं।
बढ़ पाएगा।
आंकड़ा यह है कि अडानी समूह के पास बॉन्ड्स के तौर पर शुभम करीब करीब इस समय हर तरीके की बारोइंग उपलब्ध है। जो एक जो जो पूरा एक्सपोजर है अडानी समूह का, उस एक्सपोजर में रूपी बॉन्ड्स भी हैं, उसमें विदेशी मुद्रा बॉन्ड भी हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से बा, से बारोइंग्स भी हैं, हम आंकड़ा देख रहे थे, और इसके अलावा इंटर कॉर्पोरेट बॉन्ड्स भी हैं। तो सबसे बड़ी चुनौती अब अगले पाँच छः महीनों, पाँच छः हफ्तों के अंदर ये दिखाई देगी कि क्या जो देनदारियां आ रही हैं उनको उन्हें चुकाया जा सकता है कि नहीं।
कैसे चुकाया जाएगा?
और उस एक देनदारी को चुकाने का की कोशिश आज अडानी समूह की तरफ से की गई, जिसमें वो सबसे पहले शेयरों के बदले जो कर्ज लिए गए उन्हें वापस किया जा रहा है। और यही सबसे महत्वपूर्ण बिंदु होगा आने वाले समय में, क्योंकि यहाँ से समय बेहद चुनौतीपूर्ण शुरू होता है कर्ज को लेकर। और पूरा का पूरा एम्पायर, पूरा का पूरा आ, पूरा कारोबारी प्लान, चूंकि लॉन्ग टर्म परियोजनाएं हैं, इनको आप इक्विटी से नहीं चला सकते, तो ये सारी की सारी परियोजनाएं कर्ज पर केंद्रित थी।